कि कानून बनाने से पहले आपको मिनिमम दिहाड़ी एक्ट लेकर के आइए। इन ड्राइवरों की परिस्थितियाँ और जो गाड़ियाँ चलाते हैं उनका मेंटेनेंस। दोस्तों नमस्कार। आज Social media पर कुछ video इस तरह के आने लगे जो हमारे दिल को भी बड़ा उलझाने लगे। संवेदनशीलता की पराकाष्ठा हो गई। सोते सोते मैं ये सोचने लगा कि ट्रक ड्राइवरों की जिंदगी क्या होती है। उन ट्रक ड्राइवरों की जिंदगी को कम से कम एक नेता ने जिया था, राहुल गांधी ने। अब राहुल गांधी के कुछ video वायरल भी हुए थे उस समय। बीजेपी के लोग ये आरोप भी लगा सकते हैं कि राहुल गांधी उस टाइम गए थे ट्रक ड्राइवरों से मिलने तो भड़काया है, इसीलिए कानून के खिलाफ काम कर रहे हैं जो पारित हुआ है। आ, लेकिन आ, जो अगर बात की जाए ड्राइवरों की, तो उनको जितना वेतनमान मिलता है प्राइवेट सेठों से, जिनके अपने ट्रक चल रहे हैं, मेटाडोर चल रही हैं, क्या वो वाकई में सरकार के द्वारा निर्धारित कम से कम वेतन, न्यूनतम वेतन पर आधारित हैं या डेली दिहाड़ी पर आधारित हैं? क्या सरकार ने किसी अधिकारी को नियुक्त किया है कि जो मिनिमम वेजेस हैं लेबर की, वो ड्राइवर को मिलने चाहिए? यह जिम्मेवारी सरकार की बनती है, क्योंकि काफी मेटाडोर drivers हैं, सात हजार में, दस हजार में, बारह हजार में, पंद्रह हजार में जॉब करते हैं ये लोग, ये drivers. इनको लालच होता है सिर्फ कि जब सेठ की बड़ी ट्रिप ले जाते हैं दस दिन की या पंद्रह दिन की, तो इनका खाना पीना और वो सब सेठ के जिम्मे होता है, पंचर वगैरह छोटी मोटी बेईमानियाँ कर लेते हैं, आ, डीजल वगैरह में भी थोड़ी बहुत हेर फेर कर लेते हैं, जिनसे इनका घर चलता है। और ये सेठ भी जानता है इस चीज को, और जो खाने पीने का खर्चा देता है सेठ, तो उसमें से बेचारे बचा खुचा के ढाबे पर अपना खाना खाते हैं। पंद्रह पंद्रह बीस बीस दिन ये truck drivers अपने परिवारों से दूर रहते हैं। ये मानवीय पक्ष कह रहा हूँ उन truck drivers का, जो हम सब जनता को जानने के लिए आवश्यकता है, क्योंकि मेरा भी पाला ट्रक ड्राइवरों के साथ पड़ा है। और ये जब पड़ा था, जब मैं बाईस या तेईस साल का था, मैंने एक जॉब किया था एक क्रेशर प्लांट में, पार्ट टाइम जॉब, जिसमें चीनी की सप्लाई, चीनी की बोरियों की सप्लाई दिल्ली तक ले जानी थी। और कभी हरियाणा गया, कभी कहीं गया, तो वहाँ मैंने देखा कि स्टेट बॉर्डर पर पुलिस जो थी एंट्री फीस लेती थी, ड्राइवरों को परेशान करती थी। वो एंट्री फीस तब जो थी चालीस, अस्सी, पचास रुपए हुआ करती थी। ये सन एट्टी फोर की बात है। मैं भी कोई बड़े बाप का बेटा नहीं हूँ, मैं भी एक किसान का बेटा हूँ और मैं स्वाभिमानी रहा हूँ कभी अपने पिता से। छोड़िए इन बातों को, अपनी कहानी कहने से, कहने की बात छोड़िए। एक truck driver के साथ उस रात का जिक्र मैं करना चाहूँगा कि जब कोहरा होता है और कोहरे में ट्रक रेंग रहा होता था उन सड़कों पर, जब सड़कें संकरी होती थी, बहुत संभाल करके वो truck driver चलाता था गाड़ी।
दिखता नहीं था कुछ, डर लगा रहता था कोई साइकिल वाला सामने ना आ जाए। तब मोटरसाइकिलें इतनी नहीं थी। लेकिन जब आज के हालत में कानून आता है कि hit & run, हाँ ये बात सही है कि एक धारणा बन गई है कि truck drivers कुछ नहीं देखते, सबको उड़ा के चले जाते हैं। एक धारणा बन गई है आम पब्लिक में कि ट्रक वाले अंधे होकर चलाते हैं, ट्रक वाले ये करते हैं वो करते हैं। लेकिन हमें ये समझना होगा, कुछ शराबी truck drivers जरूर इस तरह की गलतियां करते हैं। तो इस बिल में कम से कम यह सुधार करना चाहिए था कि ड्राइवर को आप गिरफ्तार कीजिए, उसकी जो है आप मेडिकल जांच कराइए, शराब के नशे में है, तब यह कानून उस पर लागू किया जाए। और उसमें भी थोड़ा देखा जाए किन परिस्थितियों में। और पहली बात तो यह है कि यह पुलिस की जिम्मेवारी है सरकार की कि वो देखे कि truck drivers ने दारू पी रखी है नहीं पी रखी। अब होता क्या है कि पुलिस वालों ने एंट्री फीस ली, truck driver मस्त है, अपनी कच्ची लगा करके देसी पी करके, और उसको आपने जाने दिया। ये तो अलग बात है। लेकिन सामाजिक सुरक्षा की बात कहें तो ये वही ड्राइवर होते हैं जो खाने पीने की सप्लाई, पेट्रोल की सप्लाई और हर चीज की सप्लाई एक शहर से दूसरे शहर तक ले जाते हैं। यहां तक कि फ्लिपकार्ट और मतलब जो भी हम अमेजॉन से डील करते हैं, मंगाते हैं, यही लोग वो सामान लेकर के हम तक पहुंचाते हैं। और कल्पना कीजिए कि इनकी लाइफ कितनी कठिन होती है, अपने परिवार से दूर पंद्रह पंद्रह बीस बीस दिन ये दूर पड़े रहते हैं। परिवार की याद इनको भी आती होगी। ऐसा कोई लेबर देखा है आपने कि जो रोजाना की 300 की मजदूरी करे और अपने घर पर पहुंच जाए? और ऐसा कोई लेबर देखा है आपने जो रोजाना की 300 से भी कम मजदूरी में अपने घर पंद्रह पंद्रह दिन तक ना पहुंचे? मैं सरकार से बस यही निवेदन कर रहा हूं कि कानून बनाने से पहले आपको मिनिमम दिहाड़ी एक्ट लेकर के आइए। इन ड्राइवरों की परिस्थितियां और जो गाड़ियां चलाते हैं उनका मेंटेनेंस, क्या कोई रिकॉर्ड modi सरकार के पास है? modi सरकार के जो कानून बना रही है वो एकदम परफेक्ट है, मैं उसका विरोध नहीं कर रहा हूं, लेकिन नीचे की सीढ़ियां 1 2 3 वो तो सही कर लीजिए। मॉब लिंचिंग में कई ड्राइवरों की मौत हो जाती है। आज जो video डाल रहे थे truck drivers, मेरा मन विचलित हो गया और सबका मन विचलित हो जाएगा। हमने डिग्रियां कर ली, हमने अपने बच्चे इंजीनियर्स बना लिए, लेकिन कभी truck drivers की जिंदगी को जी करके देखिए। मैं कभी हाईवे पर निकलता हूं लेकर के गाड़ी, तो सबसे ज्यादा डिसिप्लिन truck drivers के ट्रक होते हैं जो एक लेन में चल रहे होते हैं, जिनको प्रभाव होती है। हालांकि मेरा जो एक्सीडेंट हुआ था 1.5 साल पहले, एक truck driver की गलती से हुआ था। मैं अपनी जगह सही था, लेकिन वो जो था वो था। हत्या की कोशिश थी मेरी, केस अभी चल रहा है अलीगढ़ की अदालत में, हुआ कुछ भी नहीं है, लेकिन क्रिमिनल एक्ट नहीं होना चाहिए, इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए पूरा। लेकिन इन ड्राइवरों का क्या करूं जिन्होंने Social media पर video डाले, क्या क्या video डाले वो मैं आपके समक्ष प्रस्तुत करना चाहूंगा दोस्तों। देखिए, वन टू थ्री।
हेलो दोस्तों, ये मेरी गाड़ी है एलपीटी टाटा 407। ये सरकार ने नया नियम बनाया है, एक कानून, 10 साल की सजा, 10 लाख रुपए जुर्माना। अब आप बताइए ड्राइवर भाइयों, ये गाड़ी मैंने खड़ी कर दी, अब मैं जा रहा हूँ घर। 7000 की तनख्वाह में 10 लाख रुपए कहाँ से दे पाएंगे आप बताओ। ये गाड़ी है मेरी, ये मंडी में चलती है, ऑल एमपी चलती है ये गाड़ी। 10 लाख रुपए, 10 साल की सजा। अब ये मेरा शरीर देखो, दो मुक्के की जान नहीं है मुझ में, मैं कहाँ से पिटूंगा पब्लिक से। इसलिए ड्राइवर भाइयों, ये video बना के ज्यादा से ज्यादा शेयर करना। और ये चाबी है, मैं आप सेठ जी के पास जा रहा हूँ। ये मेरी गाड़ी है, धो दी है मैंने, अभी धो के लाया इसको बढ़िया। इससे मेरा घर परिवार चलता पूरा। ये इसकी बदौलत है आज मैं जो कुछ भी हूँ, मगर सरकार के तानाशाही रवैये के लिए मुझे ये गाड़ी छोड़ना पड़ रही है। अब मैं मजदूरी कर लूंगा, मैं ठेला लगा लूंगा नाश्ते का, मगर मैं गाड़ी नहीं चलाऊंगा। ये चाबी देने जा रहा हूँ। ऑल ड्राइवर कल्याण संघ भारत जिंदाबाद, ड्राइवर एकता जिंदाबाद जिंदाबाद। सभी ड्राइवर भाइयों से मेरा अनुरोध है, video को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, लाइक करें, और हो सके तो कल से सभी लोग हड़ताल पे चला जाएं। चक्का जाम नहीं करना मेरे भाइयों, अपनी अपनी गाड़ी को खड़ी करके बस अपने घर जाना, अपनी बीवी बच्चों के साथ रहो, अपने माँ बाप, बीवी बच्चों, भाई बहन सबके साथ रहो। 3 दिन के लिए जाना है तुम्हें, ओनली 3 दिन। 3 दिन में पूरा सिस्टम मिल जाएगा। 3 दिन, 1 2 3 जनवरी 2024, भूल मत जाना। सभी भाई लोगों से हाथ जोड़ के अनुरोध है कि मेरी video को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। ये मेरी गाड़ी है, ये गाड़ी का नंबर है, मेरा नाम है भारत सिंह जाटव, देवगढ़ का रहने वाला हूँ। ये मजबूरी में मुझे ये video बनाना पड़ रहा है। मैं 10 साल से गाड़ी चला रहा हूँ इसी सेठ के पास, 10 साल हो गए पूरे मुझे, 2013 से।
कहाँ जा रहे हैं उस्ताद?
बहुत कर ली ड्राइवरी, अब नहीं कर पाएंगे ड्राइवरी।
क्यों?
ना तो हमारे पास 10 लाख रुपए है, ना 10 साल तक जेल में जाने की वो है हमारे पास। बच-, बीवी बच्चों का क्या होगा? और मैं कहना चाहता हूँ modi जी, हमने आपको बहुत पसंद करते थे, बहुत लाइक करते थे, और हर एक ड्राइवर 20 वोटों की तो हैसियत रखता है, इतना बड़ा परिवार तो ड्राइवर का रहता है।
बात तो सही है। हाँ,
लेकिन हम आपको अब लोकसभा चुनाव में इस चीज का जवाब देंगे। अरे कहीं भी तगारी फेंक के काम कर लेंगे, लेकिन जेल थोड़ी जाएगा ड्राइवर है।
बात तो सही है।
नहीं तो मारना है तो इन लोगों को मारो ना, ड्राइवर एक्सीडेंट हो जाएगा तो मौके वारदात से अगर भागेगा नहीं तो पब्लिक उसको नहीं मार देगी।
बात
ऐसा कानून लागू करो ना आपके कोई ड्राइवर के हाथ नहीं लगा सकता है कि ड्राइवर को हाथ लगाने वाला भी जेल जाएगा।
हाँ। हम्म।
जब तक ये कानून पास नहीं होता है गाड़ियां खड़ी और जय सिया राम जय हो भवानी।
ये video आपने देख लिए होंगे और आप ये भी याद रखना कि कोरोना में सबसे ज्यादा खतरे में या तो मेडिकल का इलाज करने वाले लोग थे या ये वो लोग थे जिन्होंने वैक्सीन्स पहुंचाई थी अपने परिवारों से दूर रहकर कोरोना जैसी बीमारी से लड़ते हुए। किसी truck driver को कोई पुरस्कार नहीं दिया गया, किसी मेडिकल फील्ड के नर्स को कोई सम्मान नहीं दिया गया, सबको बाहर कर दिया गया, क्योंकि modi सरकार कड़वी दवा पिलाने की आदी है। तो आदी है तो आदी है, कर क्या सकते हैं। modi जी का कंसेप्ट ही ऐसा है कि एक राम मंदिर बनवा लेंगे, किसान आंदोलन होगा तो किसान भी खुश हो जाएंगे राम मंदिर से, truck driver भी खुश हो जाएंगे। मैं तो कहता हूं कि इस देश की जनता के लिए, truck drivers के लिए, किसानों के लिए, सबके लिए modi जी एक परफेक्ट प्रधानमंत्री है और 40 साल तक प्रधानमंत्री modi जी को इस देश का प्रधानमंत्री रहना चाहिए, क्योंकि जो फ्री के फ्री भी कांग्रेस ने बांटे, आज वही तबाही का कारण बनना है। पहली बार एहसास हो रहा है देश को कि ये हिंदू देश है, हिंदुओं की रगों में खून उबाल मार रहा, मतलब मार रहा है, कोई रोजगार नहीं मांग रहा, ना कोई रोजगार की बात कर रहा है, सब जो है अंगूरी के पीछे पड़े हुए हैं। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद।